सबसे पहले आप उस वीडियो और फोटो को देख लिए जो निमज नार्कोटिक्स में धर्ना प्रदेशन किसानों दिया। नमस्कार किसान पाईयो जैसा कि आज की तारिक हैं विश्वषनी यूटूब चैनल और विश्वषनी हमारे जो खबर जो सुत्रों के अनुसार मिलती हैं हमको उनकी अनुसार आप सभी को बता दे कि आज की तारिक हैं आज की तारिक हैं 10 नवंबर 2019 वार रविवार जैसा कि आप सबी जानते हैं कि किसानों ने एक मांग रखेती डिन सी वगेरा सब भी को ग्यापन दिया था जिला आप ये माधिकारी मंदसोर में भी धरना प्रदशन किया था साधी निमत से जो नार्कोटिक्स काजले होता है उसको भी गेरा था अब मेंने जिस प्रकार से कम्यूटिक्स में आपको बताया था कि जो चार पाइंट पाच की मारिफिन है उसके अनिवारियता समाप्त की जाएगी या नहीं लेकिन अभी तक आपसे कहना चाओंगा और अभी तक ऐसी कोई संभावना नहीं है कि चार पाइंट पाच की जो मारिफिने उसको कम कर दी गई है या अपना जो ग्यापन दिया था उसकी बात दिल्ली में रखी है दिल्ली में ज़रूर रखी है ग्यापन के माध्यम से लेक अब जयो भी आपका सवाल हो या कमेंट हो वह आप यूटूब चैनल पर कमेंट कीजेगा और नहीती में संभावन की बात रही थी मुझे हमारे जो एक सब्सक्राइबर है किशोर जी माली बने के उनका कमेंट सोरी फोन भी आया था और मैं माप कीजेगा मुझे कि कभी भी आप अगर कॉल कीजेगा तो कोई दिक्कत नहीं लेकिन उन्होंने जो सवाल पूछा था कि क्या सर परिवर्दन हो सकता है लेकिन आज की जो तारीखे 10 नवंबर 2000 गुनेश वार अभी वार अभी तक तो ऐसा कोई न तो खबर आई है और न निती में संचदन हो सकता है ऐसी बात सुत्रों के अनुसार मिली है धन्यवाद साथियों आपने इस वीडियो को देखा है और हर यूटुब चैनल और हर प्रकार की जो जानकर होती है विश्वशनी जानकारी दी जाएगी और आप सभी के जो भी लाइसेंस अभी जो चार्ट दशमलों पाच की जो मारिफि पटेवीत मंतराली तक बात बहुचे और आप सभी को लेकिन आपको बता दू में सबसे पहले कि जो मांग रखी थी किसानों ने वो मांग ये रखी थी कि मार्फिन का ज्यान सबसे पहले तो किसानों को नहीं है मतलब किस आधार पर मार्फिन तई की जाती है उसका जो का मतलब यह जो इसकी था जब ह जब धन्य प्रदेशन के सामने नार्कोटिक से विबाग निमच कारिया लाइ में अभी कुछ दिनों फेले आपको पता है। कि समक्राइब इसनल नियों से जो बात करी हैं मार्फिन से पट्टे देने का आदार खत्म कर दिया गया हैं क्या यह सच हैं तो डिन्स ने जवाब दिया कि देखिए अभी तक निती में संचोदन नहीं हुआ हैं वहे कि वही हैं और उपर दिल्ली से होता हैं जैसे ही सुचनाम को मिलेगी हम आपको बता देंगे दूसरा सवाल पूछा था पूराने पटे बहाल हो डिन्स जी ने कहा है कि मैं आप सबकी भावना समस्ता हूं मंत्रा ले वित मंत्रा ले तक आपकी बात पहुचा दूँगा किसान नतन का अधिकारी ओसरत वक्त काई मावलों में किसानों से रुपए वसूलते हैं तो डिन्स जीन कहा है कि यदि कोई प्रिष्टाचार करता है तो उसकी शिकायत आप उपर तक किजिए उस पर कारवई होगी और किसानों की जरूर मांग ये थी कि जो ओसरत के आधार पटे दिये जाए न कि मार्फिन के आधार पर और जैसा कि आप सभी को मैंने community boxing बताए था कि आपको मैंने ये कहा था कि अगर ये मांग आगे तक जाएगी और अगर कुछ परिवर्तन होगा तो आपको मैं जरूर बताओंगा हमें पता है कि हमारे जो subscriber हैं पुषपाय परजापाजी हैं किशोर जी माली हैं और बहुत सारे subscriber हैं मुझे पता है कि आप सभी किसान बंदू हैं और जिन जिनके license हैं अफिम के पटे ये सवर्ष नहीं आये हैं रुके हुए हैं उनका कुछ believe था मतलब सरकार पर कि कुछ संशोधन होगा 10 नवंबर तक हो स सकते हैं अभी तक तो ऐसी कोई संभावना नहीं है खेर वो आपकी इचा है कि आप अगर जगह खाली छोट रखी हैं आपने कि कभी हमारा चार पाइंट जो पाच की मार्फिन है कभी इसको अनिवार्यत तो समाप्त नहीं की जाएगी लेकिन इसको इस आधार पर पटे दि लाज के अनिवाजित समाप्ति की जाए और उसत के आधार पर पटे दिये जाए लागत मुल्य के आधार पर अफिम का भाव 10,000 रुपए प्रतिकिल हो और पूरो में वर्षों से पहले जो कटे हैं पटे और कम उसत के पटे बिना शर्त बहाल किये जाए ये प्रमुक प्रों मां कर दो प्रों! पार अजाज की!